नमस्कार, मैं हूं अंजलि और आप देख रहे हैं BNN NEWS. तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की मुख्य खबर से। झारखंड के गिरिडीह जिले के बिरनी प्रखंड के सखवारा पंचायत में बीती रात दर्जनों के हाथियों के झुंड ने 40 से अधिक किसानों के 40 से अधिक किसानों की फसल को अपने पैरों से कुचलकर नष्ट कर दिया। बताया जाता है कि हाथियों ने गेहूं और धान की फसल को नुकसान पहुंचाया है। वहीं हाथी धान की फसल को चट भी कर गए। इसकी वजह से किसानों को लाखों का नुकसान हुआ है। बताया जाता है कि यह सब किसान बाजार से साहूकारों से ब्याज पर लोन लेकर गेहूं की फसल लगाई थी, लेकिन बीती रात हाथियों के झुंड ने सारी फसल को पैरों तले कुचल दिया। किसानों का कहना है कि हर वर्ष हाथियों का झुंड इसी तरह प्रवेश करता है और फसलों को बर्बाद कर देता है। लाख शिकायत के बावजूद वन विभाग के अधिकारी हाथियों के द्वारा मचाए जा रहे उत्पात पर लगाम लगाने में विफल है। किसानों का कहना है कि अगर विभाग इसी तरह सुस्त व लचर पड़ा रहा तो हम लोगों को खेती किसानी भी हाथियों के डर से छोड़नी पड़ेगी, क्योंकि फसल को हाथी बर्बाद कर देते हैं, बावजूद हम लोगों को कोई मुआवजा नहीं मिलता है। बता दें कि पिछले कुछ महीनों से गिरिडीह जिले के बिरनी प्रखंड, सरिया प्रखंड और गांव के अलावा जमुआ प्रखंड हाथियों की हलचल से परेशान है। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर ऐसी ही किसी बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए BNN NEWS.